नमस्ते दोस्तों, मीनू के winter vegetable garden में आप लोगों का स्वागत है। तो देखिए, आज सुबह सुबह मैं जब छत पर आई तो देखी तो बहुत आ, मेरे winter vegetable garden में जो है कि एक कीड़ा आ गया है और वो देखिए मेरी मूली के पत्ते जो हैं, देखिए पौधे और देखिए पत्ते जो है एकदम से डैमेज कर दिया है दोस्तों। तो इस समय क्या हो रहा है कि खेत में धान की कटाई हो रही है, इस वजह से जो कीड़े होते हैं जहाँ पर भी पौधे दिखाई देते हैं वहाँ पर आ जाते हैं। देखिए कि मूली का पत्ता है और बहुत ही ख़राब कर दिए हैं सब उन हाँ, तो मैं अभी कुछ पत्तों को निकाली हूँ नीचे नीचे से और इसमें भी लगा है और उधर पालक में भी लगा है, अभी दिखाऊँगी वो कौन सा कीड़ा है दोस्तों। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए आप देख रहे हैं, ये देखिए दोस्तों कि ये कीड़ा है और एकदम से पत्तों को एकदम छेद मतलब होल कर दे रहा है, छेद छेद देखिए हो गया है, पत्ते एकदम से डैमेज हो रहे हैं। तो इनका निराकरण करने के लिए देखिए मैं क्या लाई हूँ। और देखिए ये कीड़ा देखिए यहाँ पर गिर गया है, यहाँ पर देखिए ये सारे पत्ते मैं निकाल ली हूँ नीचे नीचे से। और उधर पालक में भी है। तो पहले तो मैं इस पर अभी आज राख का प्रयोग करने जा रही हूँ। तो राख देखिए इस तरह से लूँगी और सुबह सुबह ही ये राख छिड़कें दोस्तों। तो इस तरह से मैं देखिए मूली के पत्ते पर छिड़क दे रही हूँ। और ये जो कीड़े हैं वो पीछे चिपके हुए हैं दोस्तों, इस तरह से पीछे चिपके हैं, आगे ऊपर नहीं है, पीछे हैं। तो अभी तो आज मैं राख का प्रयोग कर रही हूँ इस तरह से सारे पत्तों में। और उधर आपको दिखा रही हूँ, देखिए पालक है जो मैं हार्वेस्ट कर ली हूँ एक बार, और ये पहली बार तो अच्छा था, लेकिन दोबारा देखिए कीड़े इस पर भी लग चुके हैं और सारे पत्तों को इस तरह से ख़राब कर दे रहे हैं। तो इन पर भी आज देखिए इस तरह से हल्का सा राख का प्रयोग कर रही हूँ, लेकिन दो चार दिन बाद देखूँगी यदि ये कीड़े नहीं गए तो फिर मैं जो नीम का पत्ता इस तरह से हरा हरा पत्ता होता है उसे खौला करके, और वीडियो अपलोड होगा दोस्तों चैनल पर, लेकिन एक बार मैं बता दे रही हूँ कि हरे हरे नीम के पत्तों को खौला करके और पानी ठंडा करके जितना पानी उतना सादा पानी और मिला करके सारे पौधों में आप एक बार ज़रूर से winter vegetable लगाए हुए हैं छत पर ग्रो बैग या पाट में, तो ज़रूर से नीम के पत्ते का जो को खौला करके पानी का छिड़काव ज़रूर से कर दें। नहीं तो फिर यदि आपके पास नीम केक हो मतलब नीम की खली या नीम ऑयल तो उसका भी आप छिड़काव कर सकते हैं पानी में मिला करके। तो क्योंकि इस समय कीड़े लग गए तो मैंने सोचा कि क्यों ना आपसे भी शेयर किया जाए, क्योंकि हो सकता है आपके गार्डन में भी ये कीड़े आ गए हों और सब्जियों के पत्ते को डैमेज कर रहे हों। तो इस समय जाड़े में दोस्तों पत्ते वाली सब्ज़ियाँ ज़्यादा लगी होती हैं तो पत्ते ख़राब हो जाएँगे तो कोई मतलब नहीं रहेगा। तो इसलिए ये दो प्रयोग पहले तो आप करके देख लें, यदि सही हो जाए तो ठीक है, फिर नहीं तो आगे देखते हैं क्या करना। इन कीड़ों को गार्डन से बाहर फेंक दे दूर, और ये जो डैमेज पत्ते हैं उनको किचन वेस्ट कंपोस्ट में डाल दूँगी ताकि ये कंपोस्ट बन जाएँगे। और आज मैं सारे छत पर लगे हुए पौधों पर मैं ये राख का प्रयोग कर रही हूँ दोस्तों, क्योंकि अभी तक मैंने कोई भी पेस्टिसाइड का प्रयोग ऊपर से पौधों पर नहीं किया था। तो आप भी यदि winter vegetable garden लगाए हुए हैं, पाट या ग्रो बैग में सब्जियाँ लगाए हुए हैं जाड़े की, तो एक बार ज़रूर से, क्योंकि लगभग एक महीने हो गया है, तो ज़रूर से राख का प्रयोग कर दें अपने पौधों पर, सारे पौधों पर। और राख का प्रयोग करने के बाद दो चार दिन बाद देखती हूँ, यदि कीड़े नहीं जाएँगे तो फिर मैं इस नीम के पत्ते का, हरे हरे पत्ते को खौला करके उसके पानी का छिड़काव करूँगी। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, हैप्पी गार्डन।